अगर आप अपने पार्टनर के साथ सोच रहे हैं कि हम लिव इन रिलेशनशिप में रह लें तो कुछ नियम कानून सरकार ने बदले हैं जिसकी जानकारी आपको ज़रूर होनी चाहिए। सबसे पहले यहाँ पर यह कहा गया है कि अब आपकी जो रिलेशनशिप है उसको रजिस्टर कराना होगा डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार के पास जाकर, और उसी के बाद जो है आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, तमाम जानकारी है, जो कंसर्न पुलिस स्टेशन है वहाँ के जो प्रभारी हैं उनको दी जाएगी। अगर जो आपने जानकारी दी है वो तो सही हुई तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर गलत साबित हुई तो तीन महीने की सजा और पच्चीस हजार रुपये जुर्माना। इसी के साथ साथ उम्र की सीमा भी यहाँ पर 21 साल कर दी गई है। 21 साल का ही लड़का होना चाहिए, 21 साल की लड़की होनी चाहिए, लेकिन अगर आप उससे कम है, 18 है, 19 है, 20 है, तो आपके माता पिता की सहमति, उनके सिग्नेचर जरूर होने चाहिए। और हाँ, अगर आपने कहीं पर कमरा किराए पर लिया है, कहीं पर आप जो है किराएदार के रूप में दोनों रह रहे हैं और लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं और आपने ये जानकारी पुलिस को नहीं दी है, तो आपको 30 दिन के भीतर, यानी कि 30 दिन के अंदर अंदर आपने जानकारी नहीं दी है, उसके बाद पुलिस को पता चलता है तो दस हजार रुपये आपको जुर्माना है और साथ ही साथ तीन महीने की सजा बताई जा रही है। अगर कोई भी व्यक्ति यहाँ पर ये कहता है कि देखिए हम जो है हमारा रिलेशनशिप जो है इस प्रकार चल रहा है कि अब एक बच्चा भी पैदा हो चुका है, तो उसके बाद उस रिलेशनशिप में भी उस बच्चे को नाजायज नहीं माना जाएगा, उस बच्चे को वैध माना जाएगा। अगर आपका रिश्ता टूटता है तो वो भी जानकारी आपको डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार को देनी होगी, यानी कि ब्रेकअप होता है तब भी, और अगर बच्चा पैदा होने के बाद भी आप दोनों साथ नहीं रहते हैं, आपका रिश्ता टूट जाता है, तब भी आपको जानकारी देनी होगी। इसमें खास बात यह है कि महिलाओं को यह अधिकार दिया गया है कि अगर आप एक रिश्ते से बाहर आती हैं तो भी आप कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकती हैं और आप कोर्ट को ये कह सकती हैं कि जो पुरुष है, जो पुरुष है वो हमें जो है गुजारा भत्ता दे। तो इस तरह की जानकारी यहाँ पर निकल कर आ रही है। लेकिन हाँ, कौन कौन से रिलेशनशिप वैध नहीं है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। ब्लड रिलेशन यानी कि खून का रिश्ता हो, फैमिली रिलेशन, वो भी वैध नहीं है। और अगर एक व्यक्ति की उम्र इक्कीस साल है और दूसरे की अठारह है, नाबालिग है, तो वो भी वैध नहीं है। तमाम नियम कानून जो है यूसीसी जब से पेश हुआ है उसके बाद ये बदले गए हैं लिव इन रिलेशनशिप के लिहाज से, और खास तौर पर कानून जो है उत्तराखंड के निवासियों के लिए है। लेकिन हाँ, अगर आप उत्तराखंड छोड़कर किसी और स्टेट में रहते हैं, अगर आप हिमाचल में चले जाते हैं या कहीं और चले जाते हैं, फिर भी जो आप रेजिडेंट ऑफ उत्तराखंड है आपका, वो नियम कानून यूसी के आपके हिमाचल में भी लागू होने वाले हैं।